हेलो एवरीवन, इस लेक्चर वीडियो में हम roller follower के लिए cam profile ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर डेटास गिवन है, तो यहाँ पर कैम का जो रेडियस है, लीस्ट रेडियस वो गिवन है, लिफ्ट ऑफ फॉलोवर गिवन है, रोलर का डायमीटर गिवन है। तो ये जो रोलर है इसका डायमीटर ये गिवन है थर्टी एम एम। उसके बाद यहाँ पर एंगल ऑफ एसेंट गिवन है जो कि 120 डिग्री है और SHM है। Angle of dwell between ascent and descent दिया हुआ है 60 डिग्री, फिर एंगल ऑफ डिसेंट दिया है 90 डिग्री और यहाँ पर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड retardation है। तो आपको क्या करना है, ये गिवन डेटा नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर एच जो लिफ्ट ऑफ फॉलोवर है वो दे दिया है 40 एम एम। तो सबसे पहले आपको डिस्प्लेसमेंट डायग्राम ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन कंसिडर ड्रॉ करिए आप, और अब ये इसकी लेंथ कितनी रहेगी, ये हॉरिजॉन्टल लाइन की लेंथ कितनी रहेगी, देखिए आपको एक स्केल ले लेना है। 20 degree is equal to 1 centimetre. जो एंगल दिया हुआ है आपको एक्सेंट, ड्वेल और डिसेंट, इसको एंगल को डिग्री को आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। Theta one, one twenty degree is equal to कितना हो जाएगा, 6 सेंटीमीटर। आपको 20 डिग्री को 1 सेंटीमीटर कंसिडर करना है सूटेबल स्केल। उसके बाद थीटा टू हो जाएगा 3 सेंटीमीटर, थीटा थ्री हो जाएगा 4.5 सेंटीमीटर और जो रिमेनिंग है थीटा फोर वो भी हो जाएगा आपका 4.5 सेंटीमीटर। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर मेजर करके रखते जाएंगे आप पॉइंट को। ये हो जाएगा यहाँ से यहाँ आपका हो जाएगा आपका 6 सेंटीमीटर, फिर ये 3 सेंटीमीटर, फिर ये 4.5 और ये रिमेनिंग 4.5। तो आपने क्या किया है, ये जो स्केल है 6 सेंटीमीटर का पहला थीटा वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका फर्स्ट थीटा वन, ठीक है, जो कि है आपका 120 डिग्री। फिर ये है आपका थीटा टू जो कि है 60 डिग्री, फिर ये है आपका थीटा थ्री जो कि है 90 डिग्री, फिर ये है आपका थीटा फोर रिमेनिंग जो कि है 90 डिग्री, ठीक है। तो, तो ये जो थीटा वन है इसकी लेंथ कितनी है 6 सेंटीमीटर ये, फिर थीटा टू की 60 डिग्री कितना है 3 सेंटीमीटर, फिर ये 4.5 और ये है 4.5। अब आपको क्या करना है, वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी है। अब ये लेंथ कितनी हो जाएगी, जो भी लिफ्ट दिया है आपको 40 एम एम, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका 4 सेंटीमीटर। ध्यान देंगे ये हो जाएगा 40 एम एम। अब क्या करना है आपको, अब इसे आप क्लोज कर सकते हो, ठीक है, ये। अब आपको क्या करना है, इसे पार्टीशन कर लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका ये वाला, सिमिलरली ये, फिर ये और ये वाला पोर्शन। अब आपको क्या करना है, ये जो एक्सेंट है 120 डिग्री और ये डिसेंट है, इसको आपको 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। ध्यान देंगे ड्वेल को हमें डिवाइड नहीं करना होता। अब आप क्या करेंगे, इसको 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे, 1 2 3 4 5 6। सिमिलरली आप ये एंगल ऑफ डिसेंट को भी 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे, 1 2 3 4 5 और ये 6। अब आप क्या करेंगे, वर्टिकल लाइन को आप ड्रॉ करेंगे, सिमिलरली यहाँ भी।
उसके बाद आपको यहाँ पर सेंटर लेते हुए इस लाइन को सेंटर लेते हुए इसका जो कि हो जाएगा आपका कितना होगा, ये सेंटर आपका हो जाएगा, ये जैसे कि 40 एम mm है तो 20 एम mm आपका इसका सेंटर हो जाएगा, ये वर्टिकल लाइन का, ठीक है, लिफ्ट का। तो अब ये सेंटर, इसको सेंटर कंसिडर करते हुए आप क्या करेंगे, एक सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे। अब ये सेमी सर्कल को क्या करना है आपको सिक्स इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो जैसे कि ये 180 डिग्री एंगल है तो यदि आपको सिक्स पार्ट में डिवाइड करना होगा तो हर एक पार्ट को आपको 30 डिग्री कंसिडर करना होगा। तो आप इसे सिक्स इक्वल पार्ट में आप इसको डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। अब आप इसे नंबरिंग दे दीजिए, ये हो जाएगा जीरो, ये one two three four five six six seven eight nine ten eleven twelve. Similarly इसको भी दे दीजिए one two three four five six. उसके बाद क्या करना है आपको, ये फर्स्ट वाला जो पॉइंट है इसको ये फर्स्ट वाली लाइन से ज्वाइन करना है। सिमिलरली आपको सेकंड वाला पॉइंट को ये सेकंड वाली लाइन से, हॉरिजॉन्टल लाइन से आपको ज्वाइन करना है। थर्ड वाले पॉइंट को हॉरिजॉन्टल लाइन से ये थर्ड वाले लाइन से ज्वाइन करना है। वैसे ही बाकी फोर और फाइव सिक्स को भी करना है। ये वन का वन वाले लाइन से, सिमिलरली टू का टू वाले लाइन से, थ्री का थ्री, फोर का ये फोर, फाइव का फिफ्थ और ये जो लास्ट है सिक्स का सिक्स। उसके बाद ये जो आपको कॉमन पॉइंट मिला है ये हो जाएगा आपका ये, ये आपका कॉमन पॉइंट है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट। अब ध्यान देंगे ये वाला SHM है, ठीक है, ये SHM पाथ रहेगा, ये SHM कर्व रहेगा, ठीक है। यहाँ पर गिवन है एक्सेंट का जो है ये SHM कर्व रहेगा। तो अब इसे नेमिंग कर लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका ए, ये B, C, D, E, F और ये जी। फिर क्या करना है आपको, इन इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स को ज्वाइन करना है एक सुटेबल कर्व के थ्रू। वो कर्व रहेगा आपका SHM. तो ये आपका एक्सेंट हो गया, ठीक है, ये वाला एक्सेंट, एक्सेंट हो जाएगा आपका SHM. उसके बाद ड्वेल है आपका 60 डिग्री, तो ये ड्वेल। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जो डिसेंट है वो है आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड retardation. उसके लिए आपको क्या करना होता है, ये जो सेंटर लाइन है इसको आपको सिक्स इक्वल पार्ट में डिवाइड करना होता है। तो सबसे पहले हम इसे सिक्स इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्या करना होता है, ये फर्स्ट लाइन को इससे, सिमिलरली इसको इससे, और ये वाला आपका यहाँ से हो जाएगा, फिर ये वाली पॉइंट इससे, सिमिलरली लास्ट वाली इससे। तो अब क्या मिलेगा आपको, ये कॉमन पॉइंट मिल रहा होगा, ये वाला फर्स्ट कॉमन पॉइंट, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट सेकंड, और ये थर्ड, उसके बाद ये फोर्थ इंटरसेक्टिंग, और ये वाला फिफ्थ, और लास्ट ये। तो इसको नेम दे दीजिए आप जी एच, ये हो जाएगा आई, ये हो जाएगा जे, ये है आपका के, और ये एल, और ये एम। फिर क्या करना है आपको, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट को आपको ज्वाइन करना है।
उसके बाद जो रिमेनिंग है वो भी आपका ड्वेल हो जाएगा, तो ये भी ड्वेल। तो ये जो आप कर्व देख रहे हैं ये यहाँ से आपका एक्सेंट है, SHM हो रहा है, फिर ड्वेल है ये, फिर ये आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड retardation, फिर ये आपका ड्वेल। तो ये है आपका डिस्प्लेसमेंट डायग्राम। अब इस डिस्प्लेसमेंट डायग्राम की हेल्प से हम cam profile ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर आपका थीटा वन वन ट्वेंटी डिग्री, फिर थीटा टू सिक्सटी, फिर थीटा थ्री नाइन्टी डिग्री और थीटा फोर नाइन्टी डिग्री। तो ये आपका डिस्प्लेसमेंट डायग्राम है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सर्कल ड्रॉ करना है। अब इसका रेडियस कितना हो जाएगा, रोलर का रेडियस प्लस आपका कैम का रेडियस, दोनों का समीशन लेना है, ध्यान देना है, जो कि आ रहा है 65 mm। तो आप एक सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो वर्टिकल लाइन है, ये वर्टिकल लाइन रेफरेंस है एक्सिस, इससे आपको एंगल मेजर करना है। तो ये जो एंगल्स दिए हुए हैं इसको सर्कल को इस इन एंगल में डिवाइड कर लेंगे। तो ये पहला एंगल हो जाएगा आपका 120 डिग्री, फिर 60 डिग्री, फिर 90 डिग्री, फिर ये 90 डिग्री। अब आपको क्या करना है, ये वाला जो SHM है एंगल ऑफ एक्सेंट, इसको आपको 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। उसी प्रकार आपको ये वाला एंगल ऑफ डिसेंट, इसको भी 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। तो ये 1 हो जाएगा, ये 2 3 4 5 और ये 6, ठीक है, फिर ये 6, फिर इसको भी वैसे ही करना है, 1 2 3 4 5 6, तो ये 7 8 9 10 11 और ये 12। अब उसके बाद आप एक लाइन ऐसा ड्रॉ कर लेंगे पूरे, तो कुछ आपको ये मिलेगा। अब आपको क्या करना है, ये जो डिस्टेंस है 1 से ए, आपको इसका डिस्टेंस लेना है और ये 1 पॉइंट को सेंटर मानते हुए आपको आर्क ड्रॉ करना है। डिस्टेंस कितना रहेगा, इसकी लेंथ कितनी रहेगी, ये वाली 1 से ए की लेंथ जो भी है। तो यहाँ पर आप 1 को सेंटर मानते हुए एक आर्क काटेंगे 1 लाइन पे, तो ये आपका आर्क, और इसको देंगे ए। उसी प्रकार आपको टू बी ये वाली डिस्टेंस लेना है और 2 को सेंटर मानते हुए इस लाइन पे आप आर्क काटेंगे, तो ये बी। उसी प्रकार थ्री सी डिस्टेंस को आपको कंसीडर करते हुए 3 को सेंटर मानेंगे और इस लाइन पे आप आर काटेंगे, तो ये हो गया सी। वैसे ही आपको ये वाली डिस्टेंस फोर डी को 4 पॉइंट को सेंटर मानेंगे और इस पे आर काटेंगे, डी। उसी प्रकार फाइव ई को 5 को सेंटर मानेंगे और ई का आर काटेंगे यहाँ पर, ई। सिमिलरली एफ, और यहाँ पर वैसे ही वैसे ही आप 6 और ये जी, ये वाले डिस्टेंस को 6 को सेंटर मानेंगे और यहाँ पर इस लाइन पे आर काटेंगे, ये हो जाएगा आपका जी। फिर यहाँ पर 7 और एच का जो डिस्टेंस है वो कंसिडर करेंगे, 7 को सेंटर मानेंगे और इस पे आर काटेंगे, तो ये हो जाएगा H I J J K L और सिमिलरली एम। तो इस तरीके से आपने आर काट लिया। अब यहाँ पर आपको पता है गिवन है रोलर का रेडियस कितना दिया है 15 mm और कैम का रेडियस कितना दिया है 50 mm। तो अब आपको क्या करना है, ये वाला ए पॉइंट है इसको सेंटर मानते हुए आप 15 mm का रेडियस ड्रॉ करेंगे।
तो ए को सेंटर मानेंगे और रेडियस कितना लेंगे, 15 mm का, और यहाँ पर ये वाली लाइन पे आप आर्क ड्रॉ करेंगे तो ये हो जाएगा आपका ये। वैसे ही आप बी को सेंटर मानेंगे और यहाँ पर फिर आर्क ड्रॉ करेंगे आप। वैसे ही सी को सेंटर मानेंगे, 15 mm का फिर से आर्क ड्रॉ करेंगे। वैसे ही डी को सेंटर मानेंगे और फिर 15 mm का, ई को वैसे ही पूरा आपको 15 mm का सारे पॉइंट को सेंटर मानते हुए 15 mm का आपको आर्क ड्रॉ करना है। अब ये आर्क को, ये सारे आर्क जो मिले हैं आपको, इसको एक सुटेबल कर्व से आप ज्वाइन करेंगे। तो ये वाला जो प्रोफाइल मिला है यही आपका cam profile होगा। तो ये था आपका डिस्प्लेसमेंट डायग्राम और ये है cam profile. तो ध्यान देंगे आप एग्जाम में केवल डिस्प्लेसमेंट डायग्राम और ये जो cam profile है इसको ही ड्रॉ करेंगे, आप कंस्ट्रक्शन एग्जाम में नहीं लिखेंगे। तो ये था आपका roller follower के लिए डिस्प्लेसमेंट डायग्राम और ये है आपका cam profile.